हे दोस्तों, Sreeparna Sree चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की जो video है ना, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट video है सबके लिए, चाहे आप लड़का हो, लड़की हो, मैरिड हो, अनमैरिड हो, सबके लिए बहुत ही खास video है। क्योंकि आज मैं आपको बताऊंगी एक काम जो आप करते हो और सिर्फ इसलिए पार्टनर आपकी वैल्यू नहीं करते हैं। तो क्या वो काम है, चलिए जल्दी से जान लेते हैं। ध्यान से video को पूरा वॉच करना, इससे आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। देखो दोस्तों, एक ही कारण है जिसके लिए पार्टनर आपकी वैल्यू नहीं करते हैं, लेकिन कारण बहुत डीपली समझना पड़ेगा। और ये कारण है दोस्तों, आप खुद की वैल्यू नहीं करते हो। और सबसे मज़ेदार बात ये है, आपको खुद नहीं पता है कि आप खुद की वैल्यू नहीं करते हो। आपको ऐसा लगता है कि हाँ, आप खुद की वैल्यू करते हो, लेकिन असल में आप गलत जानते हो। तो सही पता आपको कैसे चलेगा कि सच में क्या आप खुद की वैल्यू करते हो या नहीं? तो आज मैं आपको सात पॉइंट बताऊंगी, आप चेक कर लो। ये सात पॉइंट अगर नो होता है, मतलब ये जो सात पॉइंट मैं बताऊंगी इसमें क्वेश्चन होगा येस और नो का, और अगर सातों के साथ क्वेश्चन में आपका नो ही आंसर आता है, इसका मतलब आप खुद की वैल्यू नहीं करते हो। और अगर येस आता है मतलब आप खुद की वैल्यू करते हो। तो बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर है जानने के लिए कि क्या आप सच में खुद की वैल्यू करते हो या नहीं। तो चलिए जल्दी से सात पॉइंट हम डिस्कस कर लेते हैं और एकदम ऑनेस्ट होके आप सच बताना येस और नो। चाहे आप नोट डाउन कर लो कि आपका कितना येस आता है या फिर कितना नो आता है। अगर सात में से पाँच ही आपका नो आता है तो आपको संभलने की ज़रूरत है, इसका मतलब आप सच में खुद की वैल्यू नहीं करते हो, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले पॉइंट में आ जाते हैं। सबसे जो पहला पॉइंट है यह है दोस्तों, क्या आप अपने काम को इम्पोर्टेंस देते हो? येस और नो में आप आंसर देना। अपने काम को इम्पोर्टेंस देना मतलब आपका जो काम है, क्या आप उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हो या फिर आप अपने गर्लफ्रेंड के पीछे ही पड़े रहते हो? गर्लफ्रेंड अगर time दे तो ही आप अपना काम करोगे, बाकी का आप गर्लफ्रेंड के पीछे ही लगा रहते हो। अगर ऐसा करते हो तो आप एकदम श्योर हो जाओ कि आप खुद की वैल्यू नहीं कर रहे हो, जाने अनजाने आप अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा वैल्यू दे रहे हो। तो क्वेश्चन ये है दोस्तों, क्या आप अपने काम की वैल्यू करते हो? येस और नो में आप आंसर लिखो, ठीक है। दूसरे पॉइंट में आ जाते हैं, क्या आप अपने लुक को इम्पोर्टेंस देते हो? मतलब आप पहले जैसा सच के संवर के रहते थे या फिर खुद के लुक के बारे में सोचते थे, अपने आप को शीशे में देखते थे, खुद को इम्प्रूव करने की कोशिश करते थे, क्या आप अभी भी वैसा ही करते हो? या फिर रिलेशनशिप बनने के बाद आप पूरा दिन उसी के बारे में सोच के ही बिताते हो कि कैसे उसको खुश किया जाए, क्या उसको गिफ्ट दिया जाए, क्या किया जाए, मतलब उसके बारे में ही सब कुछ सोचना। अगर ऐसा है तो आप खुद की वैल्यू नहीं करते हो। दोस्तों क्वेश्चन ये है कि क्या आप अपने लुक की वैल्यू करते हो? यस और नो में आप आंसर लिखना, ठीक है। तीन नंबर क्वेश्चन में आ जाते हैं, क्या आप अपनी पढ़ाई में ध्यान देते हो? या फिर अगर आप जॉब कर रहे हो तो क्या आप अपनी जॉब के काम में ध्यान देते हो? या फिर आप अगर बिजनेस कर रहे हो तो क्या आप अपने बिजनेस के ऊपर ज़्यादा फोकस कर रहे हो?
यस और नो। अगर नहीं कर रहे हो, अगर आप अपने बिजनेस को, अपने सर्विस को, कुछ भी हो, आपका काम, पढ़ाई हो, सबको साइड में रखते हो, सबसे पहले आप अपने पार्टनर को रखते हो, उसके साथ चैटिंग को रखते हो, उसके साथ बात को रखते हो, उसके साथ सब कुछ को रखते हो, फिर आप अपने काम में ध्यान देते हो, तो ये बहुत गलत कर रहे हो दोस्तों, आप अपनी वैल्यू नहीं कर रहे हो। तो ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि आप अपनी पढ़ाई या फिर अपने जॉब, अपने सर्विस, अपने बिजनेस, इस पे क्या आप ध्यान दे रहे हो, इम्पोर्टेंस दे रहे हो इन सारी चीज़ों को? यस और नो में आंसर लिखो, ठीक है। चौथे पॉइंट में आ जाते हैं, क्या आप अपने फैमिली को समय देते हो? मतलब कि आप अपने काम तो करते हो, अपने गर्लफ्रेंड को समय देते हो, सबको समय देते हो, बस फैमिली के साथ बात करने की जब time आता है तब आप कुछ ना कुछ करके टाल देते हो। अगर आपके मम्मी कॉल करते हैं, अगर आपके पापा कॉल करते हैं, आप बोलते हो मैं बिज़ी हूँ, उसी time अगर आपके बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड कॉल करते हैं तब आप एकदम डेढ़ दो घंटे बात करते रहते हो। अगर ऐसा कर रहे हो तो आप अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार रहे हो, ये बिल्कुल सही नहीं है। सबसे पहला इम्पोर्टेंस आपको अपने फैमिली को देना ही चाहिए, ठीक है, क्योंकि उन्हीं से आपका जन्म हुआ है, मम्मी पापा जो है ना उन्हीं से आपका जन्म हुआ है, तो उनको फर्स्ट प्रायोरिटी दो। जो गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, उनको भी आप प्रायोरिटी दो, लेकिन मम्मी पापा से ऊपर वाली प्रायोरिटी किसी को नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ आप अपने आप को क्वेश्चन करो, क्या मैं अपने फैमिली को समय देता हूँ, यस और नो। नेक्स्ट पॉइंट में आ जाते हैं, क्या आप अपने दोस्तों को समय प्लस इम्पोर्टेंस देते हो? दोस्तों को इम्पोर्टेंस देने का मतलब दोस्तों के साथ भी दोस्ती निभाना, थोड़ा बहुत दोस्तों के साथ भी घूमने जाना, दोस्तों के साथ भी थोड़ा सा चैटिंग करना या फिर कॉल करना, ये सारी चीज़। कोई कोई ऐसे इंसान होते हैं जो कि अपने बॉयफ्रेंड या गर्लफ्रेंड के आने के बाद अपने सारे दोस्तों से रिश्ते नाते तोड़ देते हैं। तो अगर आप ऐसा कर रहे हो, बहुत जल्दी आप बहुत बुरे पछताने वाले हो, ठीक है। आपको ऐसा नहीं करना चाहिए, आपको अपने दोस्तों को भी समय और इम्पोर्टेंस देना चाहिए, थोड़ा ही सही, लेकिन दोस्तों को भूल नहीं जाना चाहिए, ठीक है। तो क्वेश्चन ये है, क्या आप अपने दोस्तों को समय और इम्पोर्टेंस देते हो? यस और नो में आंसर लिखो। छः नंबर में आ जाते हैं, क्या आप अपनी इच्छाओं की कदर करते हो? मतलब आपको कुछ इच्छा हुआ है, आपको कुछ करने का मन हुआ है, क्या वो चीज़ करते हो? या फिर अगर आपके पार्टनर मना कर दे तो आप अपने मन मार के उसको मान लेते हो? अगर ऐसा कर रहे हो डेफिनेटली आप खुद की वैल्यू नहीं कर रहे हो, क्योंकि आपको अपनी इच्छाओं की, अपनी भावनाओं की भी कदर करना चाहिए। अगर आप रिलेशनशिप में हो तो बस यही आपकी कर्तव्य नहीं है कि बस पार्टनर के मन का ही आप मान के चलो, अपने आप को भूल ही जाओ, ठीक है। तो ये सही नहीं है। तो क्या आप अपनी इच्छाओं की कदर करते हो? यस और नो।
चलो सात नंबर पॉइंट में आ जाते हैं, लास्ट पॉइंट, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट, क्या आप अपने समय की वैल्यू करते हो, अपने time को वैल्यू देते हो? अगर पार्टनर आपको बोलता है पाँच बजे मिलना है, क्या आप चार बजे जाके एक घंटा खड़े रह जाते हो पार्टनर के लिए? या फिर अगर आपके पार्टनर बोलते हैं पाँच बजे मिलना है और वो सात बजे आते हैं, तो आप हंसी हंसी ये दो घंटे वेस्ट कर देते हो उसके पीछे, ऐसा करते हो क्या? फिर आप बहुत बड़ी कुल्हाड़ी मारे हो अपने पैर पे। तो ध्यान रखना, पार्टनर के पीछे कुछ भी करो, time वेस्ट बिल्कुल मत करना। time बहुत कीमती चीज़ है दोस्तों, कोई भी चीज़ जाए तो आप वापस ला सकते हो, समय निकल जाए तो वापस नहीं ला सकते। अगर आपके एक हज़ार रुपये चोरी हो गया, खो गया, तो आप फिर से कमा सकते हो, लेकिन आपका जो समय चला जा रहा है इसको आप फिर से वापस नहीं ला सकते, ठीक है। तो ये जो सात पॉइंट है इसको आप सात क्वेश्चन समझ लो और इस पे ये सर नो तो आप लिख ही दिए हो। तो देखो आप क्या पाँच उसमें से नो निकल रहा है। अगर नो निकल रहा है इसका मतलब आप खुद की वैल्यू नहीं करते और बहुत जल्दी पार्टनर आपको डिसरेस्पेक्ट करेंगे, आप लिख के ले लो। और अगर पाँच हाँ में आंसर आता है कि यस मैं ये चीज़ करता हूँ तो अच्छी बात है। पाँच अगर मिल रहा है, सात में से पाँच अगर ये आ रहा है तो सही है, चलो ठीक है, दो तो कंप्रोमाइज़ किया जा सकता है। लेकिन अगर पाँच नो आ रहा है, आपको खुद को सुधारने की ज़रूरत है। आप पार्टनर को खोने से डरते हो तो इतना डरो मत, जो सच्चा प्यार होगा वो कहीं नहीं जाएगा। आप खुद की रिस्पेक्ट करो, वैल्यू करो, फिर पार्टनर भी आपको वैल्यू करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे। तो दोस्तों इसके लिए इतना ही। ऐसे videos रेगुलरली चाहते हो तो Sreeparna Sree चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा लीजिए। और अगर आप मेरे से डायरेक्ट कॉल पे बात करना चाहते हो तो कॉल मी फोर से या फिर स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पर व्हाट्सअप करके पेड कॉलिंग बुक करके भी आप मेरे साथ डायरेक्ट कॉल पे बात कर सकते हो। तो दोस्तों मिलता है नेक्स्ट video में, तब तक के लिए बाय।